नमस्कार, मेरा नाम बीना है और आप The India Top देखना शुरू कर चुके हैं। रोजगार की तलाश कर रहे उन युवाओं के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। आपको बता दें कि बिहार सरकार जल्द ही राजस्व विभाग में 2000 से अधिक पदों पर भर्ती निकालने वाला है। इसके लिए जल्द ही विज्ञापन निकाल जाएगा, इसकी जानकारी दी गई है। आपको बता दें कि इसी साल इन सारे रिक्त पदों पर जो है रिक्त पदों पर भर्ती कर ली जाएगी, लोगों को बहाल कर लिया जाएगा। संविदा पर ये सारी नौकरी मिलने वाली है। चलिए आपको विस्तार से बताते हैं कि क्या कुछ आपको करना होगा, कब तक विज्ञापन निकाला जाएगा और कितने पदों के लिए जो है भर्ती निकाली जाएगी। तो आपको बता दें, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग का भू अभिलेख एवं परिमाप निदेशालय विशेष सर्वेक्षण के काम के लिए जल्द ही 2500 सर्वेक्षण कर्मियों की बहाली करेगा। यह बहाली पूर्व की तरह भू अभिलेख एवं परिमाप निदेशालय द्वारा की जाएगी। ये सारे पद संविदा होने वाले हैं। सभी आवेदन ऑनलाइन मांगे जाएंगे, सभी को कंप्यूटर के सहारे छांटा जाएगा। बहाली अंकों के आधार पर की जाएगी। इसकी पूरी प्रक्रिया इसी साल पूरी कर ली जाएगी। भू अभिलेख एवं परिमाप निदेशालय के निदेशक जय सिंह ने इसकी जानकारी दी है। उन्होंने बताया है कि पहला चरण में 4628 कर्मियों की बहाली की गई थी, जबकि स्वीकृति पद पर 6875 हैं। इसमें कई अब सेवा में नहीं है, कई पद रिक्त हैं और इन रिक्त पदों को जल्द से जल्द भरा जाएगा। इसको लेकर जल्द विज्ञापन निकाला जाएगा। तो ये रोजगार के क्षेत्र में युवाओं के लिए खुशखबरी है कि जल्द ही 2500 पदों पर जो है रिक्तियों को निकाला जाएगा। इन रिक्तियों पर आप आवेदन कर सकते हैं। इससे जुड़ी जब भी अगली अपडेट आएगी हम आप तक पहुंचाएंगे कि कब ये आवेदन किस तरह से करना है आपको, किस तरह इसकी जो है और क्राइटेरिया हैं, जैसे एजुकेशन के लिए क्या-क्या मैंडेटरी है इस फॉर्म को भरना के लिए, तो हम आपको पूरी जानकारी देंगे। फिलहाल जो जानकारी हम तक आई है वो हम आपको बता रहे हैं। आपको बता दें कि उन्हीं पदों को भरने के लिए नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू की जा रही है। राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री रामसूरत राय ने कहा है कि कर्मियों की कमी से दूसरे चरण के सर्वेक्षण का काम शुरू नहीं हो पा रहा है, इसलिए बहाली का निर्णय लिया गया है। हाल ही में 409 राजस्व अधिकारियों समेत कई कर्मियों को अंचलों और दूसरे राजस्व कार्यालयों में तैनात किया गया है। विशेष सर्वेक्षण कर्मियों का चयन होने से भूमि सर्वेक्षण का काम तेज रफ्तार से किया जा सकेगा। भूमि सर्वेक्षण के लिए सरकार द्वारा संविदा आधारित छह हजार आठ सौ पिचहत्तर पद सृजित किए गए थे। इसमें विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी के दो सौ पिचहत्तर, कानूनगो के 550 पद, विशेष सर्वेक्षण अमीन के 4950 पद और लिपिक के 550 पद हैं। इसके अतिरिक्त अलग से 550 संविदा अमीन की रिक्ति भी वर्ष 2019 में निकाली गई थी। चयन के बाद वर्ष 2020 के जुलाई माह में सभी विशेष सर्वेक्षण कर्मियों की फील्ड में तैनाती कर दी गई है। तैनाती के बाद कई कर्मियों की सेवा कई कारणों से समाप्त हो गई है। कुछ ने दू, दूसरी जगह बेहतर मौका पाकर पद त्याग कर दिया है। हाल ही में विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारियों में से पैंसठ का चयन बिहार लोक सेवा आयोग सहायक अभियंता द्वारा नियमित पद को हो गया है। फरवरी तक इनके पदत्याग करने से पैंसठ पद रिक्ति होने वाले हैं। इसी तरफ़ फर्जी डिग्री के आधार पर नौकरी पाने वाले करीब 200 अमीन को पिछले माह ही सेवा से मुक्त कर दिया गया है। तो इन सारे प्रक्रियाओं के बाद जो है ये विचार विमर्श किया गया है कि 2500 रिक्त पदों को जल्द से जल्द भरा जाएगा। आपको बता दें कि फर्जी तरीके से जो है नौकरी पाने वाले लगभग 200 से 300 ऐसे अमीन को जो है निकाला जा चुका है, उनको पदमुक्त किया जा चुका है। ऐसे में सरकार को काम करवाने में जो है रफ्तार नहीं मिल रही है और इस पूरे वाक्य पर जो है पूरे विमर्श के साथ ये जानकारी दी गई है कि अब जल्द ही इन 2500 जो पद रिक्त हैं उनको फिर से जो है भरा जाएगा और इन रिक्त पदों पर जल्द से जल्द बहाली की जाएगी। तो इससे जुड़ी जब भी एक नया अपडेट आप तक आएगा तो हम आप तक पहुंचाएंगे। इसके साथ ही अगर अब तक आपने हमारे Youtube Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और ऐसे अन्य तमाम खबरों के लिए बने रहें The India Top के साथ। धन्यवाद।